Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके लिए दो कलर की एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। इसे आप किसी भी नीटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में होंगे और टू फंदे अधिक होंगे। यहाँ मैंने अट्ठारह फंदे डाले हैं और दो सिलाई का बॉर्डर बिना है, जो कि मैंने दोनों ओर से सीधा सीधा ही बुना है। डिज़ाइन की पहली सिलाई में ही हम दूसरे कलर का ऊन लगा लेते हैं। अब हम इस दूसरे कलर के ऊन से तीन फंदे सीधे बिनेंगे। ये एक, दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बिनेंगे और एक फंदा जो है, जो हमारा पहले वाला कलर है, उससे हम बिनेंगे। ये इस तरह से। फिर तीन फंदे हम सीधे बिनेंगे इसी कलर से, जो नया वाला कलर लगाया था उस कलर से, और एक फंदा हम पहले वाले कलर से बुनेंगे। इसी तरह से हमें पूरी सिलाई बनानी है। तीन फंदे एक कलर के और एक फंदा एक कलर का। इस तरह से पूरी डिजाइन बनानी है। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, जिन्हें कि हम दूसरे वाले कलर से बिन देंगे। ये इस तरह से बिन देंगे। डिजाइन की दूसरी सिलाई में ये जो पहले वाला कलर लगा हुआ है, इस कलर के दोनों, इस ऊन के दोनों ओर और फंदे दो बन जाएंगे और ये तीन फंदे हो जाएंगे यहाँ पर। देखिए हम कैसे बनाते हैं। पहला फंदा हम जिस कलर का है उसी कलर का बना लेंगे, दूसरे वाले कलर का। अब इसके बाद एक फंदा ये हम पहले वाले कलर का बनाएंगे, दूसरा उस कलर का है ही है और तीसरा भी उसी कलर का हो जाएगा। इस तरह से ये तीन फंदे हम पहले वाले कलर के बना लेंगे। फिर एक फंदा हम दूसरे कलर का बनवाएंगे बनाएंगे, फिर तीन फंदे हम पहले वाले कलर के बनाएंगे। पहले वाले कलर के तीन फंदे और दूसरे कलर का एक फंदा। इस तरह हम पूरी लाइन बनाएंगे। ये एक फंदा दूसरे कलर का और पहले वाले कलर के उनका तीन फंदे। इस तरह से पूरी लाइन हम बनाते चले जाएंगे। डिजाइन की तीसरी सिलाई में ये जो तीन फंदे हैं, इनको हमें एक फंदा आगे बढ़ा करके बनाना है। इसलिए हमारा पहला फंदा दूसरे वाले कलर के ऊन का हो जाएगा। अब इसके बाद ये तीन फंदे हमारे पहले कलर के ऊन से बनाएंगे हम, जो हमारा वाइट कलर है इससे बनाएंगे हम।
ये तीन। इस तरह से तीन फंदे एक फंदा आगे सरक गए हैं। अब हम एक फंदा ये दूसरे कलर का बनाएँगे, जो दूसरा कलर ग्रीन लगाया है मैंने। इसके बाद तीन फंदे हम फिर पहले वाले कलर के बनाएँगे वाइट के। फिर एक फंदा ग्रीन कलर का बनाएँगे, फिर तीन फंदे वाइट कलर के। इस तरह से बनाएँगे। पूरी सिलाई हम ऐसे ही बनाते चले जाएँगे। डिजाइन की तीन सिलाइयाँ हमने पूरी कर ली हैं। लास्ट में दूसरे कलर के दो फंदे बनेंगे। अब डिजाइन की चौथी सिलाई बनाएँगे। इसमें ये जो हमारा पहले वाला कलर है, इसमें केवल एक फंदा बीचों बीच का ये इस कलर का बनेगा और फंदे ग्रीन कलर के बनेंगे। चौथी सिलाई में तीन फंदे हमारे ग्रीन कलर के बनेंगे, ये इस तरह से, और बीचों बीच वाला फंदा ये हमारा वाइट कलर का बनेगा, ये इस तरह से। फिर तीन कलर, तीन फंदे हमारे बनेंगे ग्रीन कलर के, ये एक, दो और ये तीन, और एक फंदा बनेगा वाइट का। ये इस तरह से बनाते चले जाएंगे। ये एक, दो और ये तीन और ये एक वाइट कलर का। पूरी सिलाई हमें इसी तरह से बनानी है। डिजाइन की चारों सिलाई मैंने बना ली हैं। एक बार डिजाइन पूरी हो गई है। ये चार सिलाई की डिजाइन है, एक बार पूरी हो गई है। फिर से डिजाइन बनाएंगे। इस बार हम जैसे हमने पहली सिलाई बनाई थी उस तरह से बनाएंगे। पहले तीन फंदे डार्क कलर के, ये ग्रीन कलर के, और एक फंदा वाइट कलर का। तीन फंदे ग्रीन कलर के, एक फंदा वाइट कलर का। जैसे हमने पहले लाइन बनाई है उसी तरह से हमें बनाना है पूरी लाइन। डिजाइन की सिक्स सिलाई हम फर्स्ट सेकंड सिलाई की तरह बनाएंगे। यहाँ पर हम एक फंदा ग्रीन कलर का बनाएंगे, इसके बाद के तीन फंदे वाइट कलर के बनाएंगे। अब हमारे तीन फंदे वाइट कलर के बनेंगे और एक फंदा ग्रीन कलर का बनेगा। पूरी लाइन इसी तरह से बनेगी। तीन वाइट, एक ग्रीन, तीन वाइट और एक ग्रीन कलर का बनेगा। इनकी सेवन सिलाई थर्ड सिलाई की तरह बनेगी। इसमें एक फंदा ये जो है वाइट वाले ये आगे खिसकते जाएंगे। ये इस तरह से बनाएंगे। पहला फंदा हम ग्रीन कलर का बनाएंगे और इसके बाद के तीन फंदे हम वाइट कलर के बनाएंगे। ये इस तरह से तीन फंदे बनेंगे। ये एक, दो, तीन, तीन फंदे वाइट कलर के, फिर ग्रीन कलर का एक और फिर तीन वाइट कलर के। इस तरह से हमें पूरी सिलाई बनानी है। इस तरह से पूरी सिलाई बनाते चले जाना है। डिजाइन की आखिरी सिलाई फोर्थ सिलाई की तरह है। इसमें केवल हमारा बीचों बीच का वाइट फंदा जो है ये एक वाइट बिना जाएगा और बाकी फंदे ग्रीन बिने जाएंगे। ये इस तरह से हम पहले तीन फंदे ग्रीन के बिनेंगे, ये इस तरह से, और इसके बाद का एक फंदा बीचों बीच वाला जो है वाइट का, वो वाइट कलर का बनाएँगे। फिर तीन ग्रीन बनेंगे, फिर एक वाइट बनाएँगे। इस तरह से हम बनाते चले जाएँगे। ये इस तरह से हमें बनाना है पूरी सिलाई। ये इस तरह से हमें पूरी सिलाई बनानी है। ये दो बार डिजाइन बन करके तैयार हो गई है। आपको हर चार सिलाई के बाद इसी तरह से पहली सिलाई से लेकर चौथी सिलाई तक जैसे हमने बनाया है उसी तरह से डिज़ाइन बनानी है। और आगे मैं आपको ग्राफ भी दिखा देती हूँ, उस ग्राफ के अनुसार आप बना सकती हैं। ये इस डिज़ाइन का ग्राफ है। यहाँ पर मैंने दो कलर के स्केच से ये बनाया है। ये चार सिलाई, चार सिलाई के लिए ये चार लाइनें बनी हुई हैं। इसके बाद से नई सिलाई बनाई जाएंगी। यहाँ पर मैंने दूसरे कलर के लिए जगह छोड़ दी है कि अगर आपको यहाँ ना समझ में आए तो जो ये खाली जगह है वो दूसरे कलर से बनेगी और एक कलर मैंने बना रखा है। इस तरह से आप आसानी से ये डिज़ाइन बना सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, comment करें और शेयर करें। थैंक्स।